नमस्कार, मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे आधार कार्ड को लेकर। आधार कार्ड अब हमारे जीवन का एक अभिन्न अंग हो गया है। हमारे दैनिक जीवन में जुड़ी हुई हर छोटी बड़ी गतिविधियों में इस डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। ऐसे में आधार कार्ड हमारे जीवन का एक अंग बन गया है। अब आधार कार्ड को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया, जिसमें यह बताया जा रहा है कि सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा जारी गजट में प्रकाशित अधिसूचना के अनुसार यह बताया गया है कि अब कोई भी आधार कार्ड 10 साल से ज़्यादा समय तक मान्य नहीं होगा। जारी अपडेट में यह बताया गया है कि 10 साल पूरे होने पर कम से कम एक बार पहचान और निवास प्रमाण पत्र वाले दस्तावेजों का अपडेट करवाना आपको जरूरी हो जाएगा। जारी अपडेट में जो जानकारी साझा की गई है, उसमें यह बताया गया है कि माई आधार पोर्टल और माई आधार ऐप के माध्यम से आधार ऑनलाइन अपडेट किया जा सकता है। बता दें कि यूजर को ध्यान में रखते हुए भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी कि UIDAI ने इसके लिए पोर्टल और ऐप में नया अपडेट जारी कर दिया है। आधार कार्ड अपने पहचान पत्र, नाम और फोटो युक्त और निवास प्रमाण पत्र जिसमें कि नाम और पता युक्त को अपडेट कर संबंधित जानकारी को नई सुविधाओं के जरिए माई आधार पोर्टल और माई आधार ऐप पर फिर से सत्यापित कर सकते हैं। संबंधित व्यक्ति इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए किसी भी आधार नामांकन केंद्र पर जा सकते हैं। अधिसूचना में कहा गया है कि आधार अपडेट होने पर केंद्रीय पहचान डेटा भंडारण यानी कि CIDR में संबंधित जानकारी की निरंतर आधार पर सटीकता सुनिश्चित होगी। बता दें कि UIDAI ने पिछले महीने लोगों से आग्रह किया था कि अगर उन्हें आधार संख्या के लिए 10 साल से अधिक हो गया है तो और उन्होंने संबंधित जानकारी का दोबारा अपडेट नहीं किया है, वे पहचान और निवास प्रमाण पत्र दस्तावेजों को अपडेट करवाएं, लेकिन इसे अनिवार्य नहीं किया गया था। इसका लाभ क्या-क्या होगा? इस नियम को लागू हो जाने के बड़े पैमाने पर फर्जी तरीके से जारी आधार पर नकेल कसने में मदद मिलेगी। साथ ही साथ आधार का डेटा अपडेट होगा तो इनके लिए अन्य योजनाओं का लाभ लेना और भी आसान हो सकता है। मौजूदा समय में राज्य सरकारों की 650 और केंद्र सरकारों की 315 योजनाओं में आधार का उपयोग किया जा रहा है। पिछले 12 सालों में कई लोगों का आवासीय पता बदला है और सरकारी योजनाओं का लाभ ऐसे लोगों को मिलती रहे, इसीलिए आधार कार्ड को अपडेट करने की ज़रूरत है। क्या होगा चार्ज? डेमोग्राफिक अपडेट के लिए पचास रुपये और बायोमेट्रिक के साथ डेमोग्राफिक अपडेट करवाने पर आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। ये दस्तावेज आपको उस दौरान जरूरी होगा जिसमें कि पहचान पत्र के रूप में नाम व फोटो युक्त होना चाहिए। निवास प्रमाण पत्र में नाम और पता युक्त ये दोनों होना चाहिए। 2012 से पहले का आधार तो कराएं अपडेट, यानी कि 2012 से पहले अगर आपने आधार कार्ड बनवाया है तब आपको जो है अपडेट करवाना होगा। आधार सेल्फ सर्विस पोर्टल पर जाकर अपडेट योर एड्रेस ऑनलाइन पर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर आपके पास वैलिड एड्रेस प्रूफ है तो proceed to update address tab पर क्लिक करेंगे। एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ आपका आधार नंबर डालें और सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, उसे आप डालें।
प्रूफ ऑफ एड्रेस में दिया गया अपना एड्रेस डालें और प्रीव्यू बटन पर क्लिक करें। एड्रेस प्रूफ की स्कैन की गई कॉपी अपलोड करें और उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दें और इस तरह से एक तरह से कहें कि आपका जो है आधार कार्ड अपडेट हो जाएगा। हालांकि इसे आप वसुधा केंद्र पर भी जाकर अपडेट करवा सकते हैं, जहां पे आपको कुछ रुपए जो है डेमोग्राफिक और बायोमेट्रिक अपडेट के लिए देने पड़ेंगे। तो ये था आधार से जुड़ी हुई खबर। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।